हेलो एब्रिवन वेल्कम टुड़ कम्पूटर एंड इंटरनेट टिप्स आज हम इस वीडियो में सीखेंगे के कम्पूटर की स्पीड कैसे बढ़ाते है और पावर पर्फेमेंस यहने इनर्जी कैसे बच जाते है तो पावर पर्फेमेंस का यहने पावर सप्लाई का और कम्पूटर स्पीड का एक रिलेशन है उसको आज हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे उसके लिए आप पहले स्टार्ट बटन पर क्लिक करें और फिर कंट्रोल पैनल ओपन कीजिए बाद में यह विंडो आपके सामने एपियर होगा उसमें से सिस्टेम एं सेक्यरिटी छूष किज यह देन पावर आप्जन छूष कीजिए फ्रेंड्स यहाँ पर Сleek्ड कि आपके समने डिसप्ले होंगे इसमें से मेरा भी स्लेक्ट किमा ओड बैलेंस में होता यह है कि Automatically balance performance with energy consumption on cable hardware यहनि Automatically होता है मतलब कि अगर जाद़ा अगर अगर कम्प्पॉटर परफार्म कर रहे है तो इसको जाद़ाँ पावर ना करता है और जब अगर उस पह पर कम्पॉटर पर कम वर्क हो रहा है तो कम power supply करता है और energy बचाता है high performance में ऐसा होता है कि आपका computer जो है energy बचाएंगा नहीं ज़्यादा power supply ज़्यादा होगा power supply ज़्यादा लगेगा लेकिन computer speed अच्छी चलेगी और power saver में ऐसा है कि save energy by reducing your computer performance where possible जहाँ जहाँ पे energy saving possible होगी वहाँ वहाँ computer जो है power supply जो है बचाएंगा आपकी बिजली बचाएंगा लेकिन जो है computer speed जो है थोड़ी slow चलेगी तो आपको जो है मैं recommended suggestion करूँगा कि भी जो है balance रखिए और आप चाहते है कि आपकी computer speed ज़्यादा हो और power supply का कोई यहने कोई टिंशन नहीं है तो आप जो है high performance पे check लगा के check लगा दे तो मैं जो है balance रखूँगा balance setting को और balance रखूँगा जो है balance होगा तो आप जो है आपके option से रख सकते हैं तो आज हम इस video में हमने सिखा है कि कैसे मतलब जो है power performance है जो है computer की speed increase और decrease कर सकते है और power supply बचा सकते है अगर आपको यह video पसंद आया तो please like and share this video and subscribe channel this for more updates Thank you